नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका blackboard में। दोस्तों आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम आप लोगों के लिए ट्रिक लेकर आए हैं भारतीय महापुरुषों के समाधि स्थल की ट्रिक। जी हाँ दोस्तों, परीक्षा में इससे रिलेटेड प्रश्न अक्सर पूछा जाता है और स्टूडेंट कई बार इन्हें नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनके पास कोई सॉलिड ट्रिक नहीं होती है। तो आज का ये वीडियो देखने के बाद मैं आपको गारंटी देता हूँ कि जब भी परीक्षा में आप जाएंगे और भारतीय महापुरुषों से समाधि स्थल से रिलेटेड ट्रिक पूछा जाएगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आप डंके की चोट पर करके आएंगे। तो चलिए चलते हैं बिना किसी देरी के स्लाइड के ऊपर। दोस्तों बाएं तरफ आपके लिखा हुआ प्रसिद्ध व्यक्ति और दाएं तरफ है समाधि स्थल। जी हाँ दोस्तों, तो सबसे पहले हैं दोस्तों इंदिरा गांधी जी, जो कि हमारे देश की आयरन लेडी थी, प्रधानमंत्री थी, बहुत ही ज़बरदस्त महिला प्रधानमंत्री रही इंदिरा गांधी जी। तो दोस्तों इनका जो समाधि स्थल है उसका नाम है शक्ति स्थल। जी हाँ, शक्ति स्थल। हम सबको पता है कि जो इंदिरा गांधी जी वो काफ़ी ज़्यादा सख्त थी, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी, इसीलिए उनको आयरन लेडी कहा जाता है। तो ऐसे व्यक्ति का जो समाधि स्थल होगा उसका नाम शक्ति स्थल ही हो सकता है और कुछ नहीं हो सकता। जी हाँ, सिर्फ और सिर्फ शक्ति स्थल ही हो सकता है ऐसी आयरन लेडी, ऐसी जोरदार महिला का। चलिए दोस्तों नेक्स्ट लेते हैं। अगले जो प्रसिद्ध व्यक्ति हैं उनका नाम है के आर नारायणन और इनके जो समाधि स्थल ना, का नाम है वो है उदय भूमि। क्या है? उदय भूमि। तो दोस्तों के आर नारायणन में नारायण आ रहा है और नारायण किसका नाम है? भगवान विष्णु का। हम सबको पता है दोस्तों त्रिदेवों में यानी कि ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों देवताओं में मात्र विष्णु भगवान ऐसे थे जिन्होंने धरती पर बार बार जन्म लिया। जी हाँ, उनको धरती पर आना बहुत पसंद था, इसीलिए उन्होंने बार बार जन्म लिया, चाहे राम के रूप में, चाहे कृष्ण के रूप में, चाहे परशुराम के रूप में। तो बस समझ जाइए कि क्या नारायणन में नारायण आया है, यानी कि विष्णु भगवान, और ये बार बार धरती पर आते थे। तो जैसे ही क्या नारायण के समाधि स्थल के बारे में पूछे, आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए नारायण भूमि पर बार बार आए, धरती पर बार बार आए, तो मुझे भूमि खोजनी, ऑप्शन में जहां मिले टिक कर देना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट लेते हैं। अगला दोस्तों क्या है? गुलजारी लाल नंदा। और गुलजारी लाल नंदा का जो समाधि स्थल है उसका नाम क्या है? उसका नाम है नारायण घाट। तो कैसे तैयार करेंगे दोस्तों? बहुत आसान है दोस्तों। गुलजारी लाल नंदा में यहाँ पे गुलजार लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? गुलजार। अब दोस्तों गुलजार क्या रहता है? जितने भी घाट होते हैं नदियों के किनारे, आप वहाँ जाइए, वो हमेशा गुलजार रहते हैं। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि वहाँ लोग नहाते हैं, अपनी एक्टिविटीज़ करते हैं और बहुत ही एक पॉजिटिव माहौल रहता है। तो समझिए क्या रहता है, वो गुलजार रहता है। तो जैसे ही गुलजारी लाल नंदा के समाधि स्थल का पूछे, आपको तुरंत घाट पे टिक करना है, क्योंकि घाट बहुत ही चहलकदमी वाला एरिया होता है, हमेशा गुलजार रहता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं अगला क्या है। अगले हैं चौधरी चरण सिंह जी और इनके समाधि स्थल का नाम है किसान घाट। तो दोस्तों हम सबको पता है कि चौधरी चरण सिंह जो थे हमारे देश के प्रधानमंत्री, वो एक किसान नेता थे। जी हाँ, क्या थे? किसान नेता थे। तो उनके समाधि स्थल का नाम किसान घाट ही रहेगा। साथ ही साथ दोस्तों इसकी दूसरी ट्रिक हम ये बता बना सकते हैं कि चौधरी चरण सिंह में चौधरी आ रहा है और चौधरी जनरली किसे बोला जाता था, जो गाँव गांव इलाकों के जो सरपंच होते थे उनको चौधरी बोला जाता था। बोला जाता था कि तेरी हट, तेरी चौधराहट हटा दूंगा मैं, निकाल दूंगा तेरी चौधराहट, तो इस तरह से बोला जाता था दोस्तों। तो यानी चौधरी जो शब्द है वो किसानों से ही रिलेटेड है, किसानों के मुखिया से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला दोस्तों क्या है, बाबू जगजीवन राम। जी हाँ, जगजीवन राम जी के जो समाधि स्थल है उसका नाम है समता स्थल। और कैसे तैयार होगा तो बहुत आसान है दोस्तों। जगजीवन राम जो थे ये दलितों के बहुत ही प्रखर नेता थे, बहुत ही बड़े नेता थे बाबू जगजीवन राम। जी हाँ, शेड्यूल कास्ट के बहुत ही माने जाने नेता थे और ये समाज में समता लाने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रयासरत थे, यानी कि किसी भी तरह का जाति भेदभाव समाप्त करना चाहते थे, समता लाना चाहते थे। ये काम किया बाबू जगजीवन राम ने, तो इसलिए इनके स्थल का नाम समता स्थल ही होना चाहिए, जो कि है भी। तो जैसे ही कहीं जगजीवन राम के बारे में पूछे कि उनके स्थल का नाम क्या है तो आप तुरंत टिक कर देना समता स्थल पर। नेक्स्ट दोस्तों लेते हैं अगला है जवाहरलाल नेहरू। जी हाँ, जवाहरलाल नेहरू। और जवाहरलाल नेहरू का जो स्थल है, समाधि स्थल है, उसका नाम है शांतिवन। तो कैसे तैयार होगा, बहुत आसान है दोस्तों। जवाहरलाल में जवाहर आप देख लीजिए। अब ये जो जवाहर है, जो हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। जी हाँ, जो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे उन्होंने देश के बंटवारे को, यानी भारत पाकिस्तान जो डिवीजन हुआ था उस चीज़ को उन्होंने एक तरीके से मान्यता दे दी थी। उसको क्या दे दी थी, मान्यता दे दी थी। भारत पाकिस्तान बंटवारे को उन्होंने मान्यता दे दी थी। तो मान्यता दे दी थी क्यों, ताकि दोस्तों दोनों देशों में शांति रहे, ये भी अपना मज़े से शांति करें और भारत में भी शांति रहे। इसलिए इन्होंने बंटवारे को एक तरीके से मान्यता दे दी थी कि भाई लड़ाई झगड़े करने की ज़रूरत नहीं, अलग-अलग रहो, मौज मस्ती में रहो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो एक तरीके से जवाहरलाल नेहरू जी ने शांति को प्राथमिकता दी थी और इसलिए हो जाए बंटवारा तो कोई दिक्कत नहीं, तो इसलिए इनका जो समाधि स्थल है वो शांति वन ही रहेगा। नेक्स्ट दोस्तों लेते हैं अगला क्या है, ज्ञानी जैल सिंह। और ज्ञानी जैल सिंह के जो समाधि स्थल है उसका नाम क्या है, एकता स्थल। तो सिंपल है दोस्तों, इसको जोड़ना कैसे आपके दिमाग में याद रहे। ज्ञानी जैल सिंह में ज्ञानी आ रहा है और ज्ञानी जितने भी होते हैं दोस्तों वो सभी एकता पर बल देते हैं। किस पर बल देते हैं, एकता पर बल। नेक्स्ट है दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और इनके जो समाधि स्थल उसका नाम क्या है, चैत्यभूमि। क्या है, चैत्यभूमि। तो कैसे तैयार होगा दोस्तों, आसान है दोस्तों, बहुत ही आसान है। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जो थे दोस्तों, उन्होंने अपने जीवन के अंतिम समय में बौद्ध धर्म अपना लिया था। कौन सा धर्म अपना लिया था, बौद्ध धर्म अपना लिया था। और हम सबको पता है दोस्तों ये जो चैत्र शब्द है ये बौद्ध धर्म से ही लिया गया है। चैत्र बिहार ये स्थानों को बोला जाता रहा है, पूजा के स्थानों को, किसी समाधि स्थल को बोला जाता रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर भी आया है चैत्र भूमि, तो सिंपल है, चैत्र भूमि यदि लिख के आ रहा है तो ये कोई बौद्धिस्ट व्यक्ति ही होगा।
और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर बौद्धिस्ट थे। लास्ट में जीते जी अपने जीवन के कुछ वर्ष पूर्व उन्होंने बौद्धिस्ट धर्म अपना लिया था, तो वो हुए एक तरह से बौद्ध अनुयायी हो गए और उनका जो समाधि स्थल होगा वो चैत्यभूमि होगा। नेक्स्ट दोस्तों लेते हैं अगला क्या है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जो समाधि स्थल उसका नाम है महाप्रयाण। कैसे तैयार होगा दोस्तों? तो बहुत आसान है दोस्तों। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद में आप सभी को पता है हमारे देश के प्रथम प्रेसिडेंट थे, पहले राष्ट्र राष्ट्रपति थे। तो ये क्या हुए, जो व्यक्ति पहला राष्ट्रपति होगा जरूर उसमें कोई विशेषता होगी। सिंपल सी बात है, वो एक महाप्राण व्यक्ति थे। जी हाँ, महान प्राण व्यक्ति थे या महाप्रयाण कह लें तो एक तरीके से वो महाप्राण व्यक्ति थे क्योंकि वो प्रथम राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट लेते हैं दोस्तों, अगले क्या हैं, अगले हैं हमारे प्रिय बापू महात्मा गांधी जी। और महात्मा गांधी जी का जो समाधि स्थल है उसका नाम है राजघाट। कैसे तैयार होगा दोस्तों? सिंपल है, महात्मा गांधी जी ने अंग्रेजों के राज को ख़त्म किया था। जी हाँ, ब्रिटिश जो हुकूमत थी, ब्रिटिश जो राज था उसको ख़त्म किया था, तो इसलिए उनका ही, इसलिए उनके समाधि स्थल का नाम राजघाट होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि उन्होंने अंग्रेजों के राज को समाप्त किया था। नेक्स्ट है दोस्तों मोरारजी देसाई। और मोरारजी देसाई के जो समाधि स्थल है उसका नाम है अभय घाट। कैसे तैयार होगा? तो बहुत आसान है दोस्तों, मोरारजी देसाई में आप मोर रख लीजिए, मोर लीजिए, और मोर हमेशा वहीं नाचता है जब उसे अभय रहता है, यानी भय बिल्कुल ना रहे, वहीं पर मोर अपने पंख फैलाता है। ठीक है, मोर अपने पंख वहीं पर फैलाता है जहाँ पर उसे किसी भी तरह का भय ना रहे। क्या ना रहे? भय ना रहे, मोर वहीं पर अपने पंख फैलाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला क्या दोस्तों, राजीव घाट गांधी। और राजीव गांधी का जो समाधि स्थल उसका नाम दोस्तों क्या है? वीर भूमि। जी हाँ, वीर भूमि। तो राजीव का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, या राजीव से मतलब यहाँ पर कमल का हो गया। जी हाँ, कमल। और कमल हमेशा दोस्तों किसको चढ़ता है? वीरों को चढ़ता है। वो वीर जो भूमि के लिए, जो मातृभूमि के लिए अपना जीवन न्यौछावर कर देते हैं, उनके लिए कमल चढ़ता है। ठीक है, तो जैसे ही पूछे कहीं राजीव गांधी के समाधि स्थल का नाम क्या है तो आपको तुरंत वीर भूमि पे टिक कर देना है। नेक्स्ट है दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री जी। जी हाँ, हम सबके प्रिय प्रधानमंत्री रहे हैं लाल बहादुर शास्त्री जी, और इनके जो समाधि स्थल है उसका नाम है विजय घाट। क्या है? विजय घाट इनका समाधि स्थल का नाम है। तो कैसे दोस्तों ये तैयार होगा? तो बहुत आसान है दोस्तों, हम सबको पता है कि लाल बहादुर शास्त्री जी ने पाकिस्तान की छक्के छुड़ा दिए थे। जो पाकिस्तान है उसकी हालत ख़राब कर दी थी युद्ध में। हमारी जो सेना है वो लाहौर तक पहुंच गई थी, ये स्थिति आ गई थी। तो एक तरह से क्या किया था उन्होंने, अपनी विजय दर्ज कराई थी। किसके ऊपर? पाकिस्तान के ऊपर अपनी विजय दर्ज कराई थी लाल बहादुर शास्त्री जी ने। तो विजय दर्ज कराने के कारण ही इनका नाम, इनके समाधि स्थल का नाम विजय घाट रखा गया।
इसके साथ साथ दोस्तों आप लोगों के लिए यहाँ प्रश्न दिया हुआ है कि देशबंधु किसे कहा जाता है। ऑप्शन आपके सामने है, A Chittaranjan Das, B Motilal Nehru, C Bal Gangadhar Tilak, D Ali Bandhu. तो जो इसमें से राइट आंसर होगा प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ इसे शेयर करिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी प्रिपरेशन अच्छे से चला सकें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, रेड कलर का ये बटन दबाकर, साथ में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसकी अपडेट आपको तुरंत मिले और आप सबसे पहले देखें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी धमाकेदार ट्रिक के वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।